The abortion assault, Nigeria के अंदर मिलिट्री के द्वारा एक सीक्रेट mass abortion प्रोग्राम चलाया जा रहा है, जिसमें महिलाओं का ज़बरदस्ती abortion किया जा रहा है बिना उनकी मर्जी के। यदि किसी महिला के द्वारा विरोध किया जाता है तो गन पॉइंट का सहारा भी लिया जा रहा है। आज के वीडियो में जानेंगे कि आखिर क्यों किसी देश की मिलिट्री इस तरह का सीक्रेट प्रोग्राम चला रही है। साथ ही जानेंगे कि नाइजीरिया के अंदर बोको हरम आतंकवादी समूह और सरकार के बीच में जो वॉर चल रहा है उसकी वेदना किस तरीके से महिलाओं को झेलनी पड़ रही है, उस वॉर के बारे में जानेंगे और जानेंगे क्या हुआ था जब बोको हरम के द्वारा एक स्कूल से करीब 100 से ज़्यादा बच्चियों को किडनैप कर लिया गया था। नमस्कार दोस्तों, मैं Prachi SuperCoaching IAS by Testbook में आप लोगों का बेहद स्वागत करती हूँ। आज की वीडियो में कहानी सुनेंगे आयशा की, जिसको सुनकर आपको फील होगा कि या चाहे बात प्राचीन काल की हो या बात हो आधुनिक काल की, युद्ध यदि हुए हैं तो महिलाओं और बच्चों को उनका सबसे कड़वा दंश झेलना पड़ता है। यहाँ पे देखिए, रॉयटर्स की इन्वेस्टिगेशन में फाती के बारे में बताया गया है, जो अभी अपनी अर्ली ट्वेंटीज़ की एज में ही है। जब उसका abortion किया गया तो वो 4 मंथ की प्रेग्नेंट थी, बिना उसको बताए जो है ये कार्रवाई हुई। और दरअसल यहाँ पर उसको ये भी कहा गया कि अगर उसने इस बात का जिक्र किसी और के सामने किया तो उसकी जान को खतरा भी हो सकता है। दरअसल महिलाएं फंस गई हैं एक टाइटेनिक स्ट्रगल में, वो स्ट्रगल जो नाइजीरिया की फेडरल गवर्नमेंट और वहाँ के extremist Islamist group Boko Haram के बीच में हो रहा है। दरअसल ये वॉर चल रहा है लगभग 13 सालों से और United Nation and human right groups का ये कहना है कि अब तक करीब 3 लाख लोग अपनी जान इस युद्ध में गंवा चुके हैं, न सिर्फ हिंसा से बल्कि गरीबी और भूखमरी से भी। नाइजीरिया के हालात इस वक्त बहुत ज़्यादा खराब हैं। रॉयटर्स की जो इन्वेस्टिगेशन है उसमें दरअसल उन्होंने 33 महिलाओं और लड़कियों से बातचीत की है, उनका इंटरव्यू लिया था, जिन महिलाओं और बच्चियों का ये कहना है कि सेना की हिरासत में रहते हुए उनका गर्भपात किया गया। पत्रकारों ने कार्यक्रम में शामिल जो 5 न-, स्वास्थ्य नागरिक, अ, बेसिकली कर्मी थे और 9 जो है सिक्योरिटी पर्सनल्स थे, उनका भी इंटरव्यू लिया। इसमें कुछ वो सैनिक और सरकारी अधिकारी भी शामिल थे जो महिलाओं को गर्भपात स्थल तक ले जाने के लिए जिम्मेदार थे। इसके अलावा रॉयटर्स ने कुछ मिलिट्री डॉक्यूमेंट और कुछ सिविल हॉस्पिटल के रिपोर्ट्स की भी जांच की है, जिसमें इन abortion प्रोसेस के बारे में डिटेल से दिखाया हुआ है।
यहाँ पर देखिए, पहले नाइजीरिया की अफ्रीका के मैप में एक लोकेशन देख लेते हैं जहाँ पर ये the secret mass abortion programme एक मिलिट्री के द्वारा चलाया जा रहा है। ये पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है। अगर आप साउथ अटलांटिक ओशन में देखेंगे तो यहाँ ये जो स्टेट आपको दिख रही है, दिस इज नाइजीरिया। इसी को आप जूमिंग करके यहाँ पर देख सकते हैं। नाइजीरिया की जो कुछ मेन सिटीज़ हैं वहाँ पर कुछ ऐसी फैसिलिटीज़ जो है मिलिट्री के द्वारा चलाई जा रही है जो वॉर के लिए सेंटर का भी काम कर रही है और इन abortion के लिए मेडिकल फैसिलिटीज़ का काम भी कर रही है। सैटेलाइट्स के द्वारा कुछ इमेजेस सामने निकल कर आई हैं। दरअसल पांच ऐसी मिलिट्री फैसिलिटी है और पांच सिविलियन हॉस्पिटल हैं इस रीजन में जहां पर ये mass abortion प्रोग्राम चल रहा है। ऐसा जो है विटनेसेस ने रूटर्स को इंटरव्यू में बताया है। जो बेसिकली नाइजीरिया की नॉर्थ ईस्ट है वहाँ पर जो लार्जेस्ट सिटी है मेदुगिरी, वहाँ पर एक कमांड सेंटर है सरकार का जो इस्लामिस्ट एक्सट्रीमिस्ट के खिलाफ बेसिकली बनाया गया था, वहाँ पर भी ये कार्रवाई चल रही है। जैसे ही रूटर्स की ये इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट पब्लिक हुई है उसके बाद यूनाइटेड नेशन के जो सेक्रेटरी जनरल हैं उन्होंने नाइजीरिया को कॉल किया है इन फोर्स्ड अबॉर्शंस को लेकर। यहाँ पर देखिए कुछ सैटेलाइट इमेजेस के जरिए जिसमें आप स्टेट स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल देख सकते हैं, ओमारू शेनू हॉस्पिटल देख सकते हैं, ये मेदुगुरी है जहाँ पर वो वॉर कंट्रोल सेंटर है, एंड ये आप देख सकते हैं बराक्स वगैरह भी है। सैटेलाइट इमेजेस में ये पूरा का पूरा जो है रूटर्स की तरफ से दिखाया गया है। अब बात करते हैं आयशा की। आयशा को दरअसल इस युद्ध के दौरान आतंकवादियों के द्वारा द्वारा किडनैप कर लिया गया था, जहां उसकी फोर्सफुली मैरिज कर दी गई एक आतंकवादी से। रिपीटेडली आयशा को जो है न सिर्फ बीट किया गया बल्कि उसका रेप भी किया गया। और आज हालात ये हैं कि जब आयशा ने उन आतंकवादियों के चंगुल से निकलकर अपनी जान बचाई तो मिलिट्री ने उसको सहारा दिया। आयशा बहुत खुश थी कि शायद अब उसके बुरे दिन ख़त्म हो गए हैं। आयशा प्रेग्नेंट थी और उसके पास एक बच्ची भी थी, फातिमा। मिलिट्री की तरफ से उनको कुछ इंजेक्शन्स दिए गए, कुछ पिल्स दी गई, ये कहकर कि उनको इन्फेक्शन और मलेरिया से बचाने के लिए ऐसा दिया जा रहा है। इसके बाद आयशा को बिना उसकी कंसेंट के, बिना उसकी जानकारी के abortion हो गया और जो आयशा की बच्ची थी फातिमा, उसने एक फीवर डेवलप कर लिया और कुछ समय बाद फातिमा ने भी दम तोड़ दिया। अब आयशा को ये शक है कि उसकी बच्ची को मिलिट्री के द्वारा जहर दिया गया था। आज आयशा की क्या स्थिति है? आयशा आज मैरिड होते हुए भी वैवाहिक स्थिति में नहीं है। आयशा का भाई युद्ध में अपनी जान गंवा चुका है, आयशा की माँ अपनी जान गंवा चुकी है, उसका एक बच्चा बम विस्फोट में मर गया था, एक बच्चे के लिए उसको शक है कि शायद मिलिट्री ने जहर दे दिया था, एक बच्चे का abortion हो चुका है, आयशा का एक हाथ खराब हो गया है जो कि वॉर के बॉम्ब की वजह से हुआ था, और आयशा अकेली है। और ये सिर्फ एक कहानी है जो रूटर्स में दिखाई गई है, ऐसी ना जाने कितनी आयशा जो है नाइजीरिया में है जो आज इस बात के लिए किसको जिम्मेदार कहें कि वो इस स्थिति में पहुंच गई हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि दरअसल ये जो abortion प्रोग्राम था, ये जो जोनाथन प्रेसिडेंट थे उनकी जो प्रेसिडेंसी थी यहाँ से शुरू हुआ था। इसके बाद इसको कंटिन्यू रखा था बुहारी ने, और बेसिकली जो बुरताई थे उन्होंने आर्मी को जो है छः साल तक जो है लीड किया था। उनके जो सब ऑर्डिनेट, ऑर्डिनेट थे इराबोर, वो उस टाइम पर अब जो है वो डिफेंस चीफ हैं। अगर हम बोको हरम की बात करें तो अब बोको हरम के फैक्शन हो गए, ये टूट गया है और बेसिकली इसका एक हिस्सा वहाँ की जो लोकल, बेसिकली क्या है एक ब्रांच है इस्लामिक स्टेट की, उसके साथ जुड़ गया है जिसको बोला जाता है इस्लामिक स्टेट वेस्ट अफ्रीका। लेकिन नाइजीरिया में इन जनरल बोको हरम के नाम से इनको रेफर किया जाता है। मिलिट्री की तरफ से क्या एक स्टेटमेंट आई है जैसे ये रिपोर्ट पब्लिक हुई, तो देखिए मिलिट्री ने एक प्रेस रिलीज जारी की है जिसमें उन्होंने ये बताया है कि नाइजीरियन मिलिट्री की आतंकवादियों के खिलाफ जो कार्रवाई चल रही है उसको रोकने के लिए मीडिया की तरफ से ये गलत प्रयास किए जा रहे हैं और रॉयटर्स जो है ब्लैकमेल कर रहा है नाइजीरियन मिलिट्री को। तो ये प्रेस रिलीज उन्होंने जारी की है। यहाँ आप एक पिक्चर देख सकते हैं उन शुरुआती दिनों की जब ये वॉर शुरू हुआ था। ये 2014 में नाइजीरिया की जो कैपिटल सिटी है अबूजा, वहाँ पर जो है एक बॉम्ब हुआ था जिसमें करीब 21 से 25 सिविलियंस जो है मारे गए थे। बात करते हैं इस वॉर की और बात करते हैं बोको हरम की। बोको हरम इंसर्जेंसी शुरू हुई 2009 में। दरअसल ये एक जिहादिस्ट रिबल ग्रुप है जिन्होंने नाइजीरिया की सरकार के खिलाफ एक आर्म्ड रिबेलियन जो है स्टार्ट कर दिया था। ये शुरू हुआ था जब नाइजीरिया के अंदर वायलेंस जो है होने लगा था, जो नाइजीरिया के मुस्लिम हैं और वहाँ के जो क्रिश्चियन लोग थे। उसके बाद इस एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप ने अपना एक एजेंडा घोषित कर दिया जिसमें इन्होंने कहा कि हमें एक इस्लामिक स्टेट इस रीजन के अंदर इस्टेब्लिश करना है। 2011 के बाद से तब से जो है ना जाने कितने बच्चों को, औरतों को, नागरिकों को इनके द्वारा किडनैप किया जा जा चुका है। रिलीजियस पॉलिटिकल ग्रुप्स पर इनके द्वारा बहुत सारे अटैक किए जा चुके हैं। लोकल पुलिस को जो है बहुत बार अटैक किया जा जा चुका है और ये बेसिकली सुसाइड बॉम्बिंग का भी सहारा लेते हैं। बोको हरम और नाइजीरिया के अंदर जो भी चल रहा था इस पर इंटरनेशनल कम्युनिटी का ध्यान गया तब जब करीब मानकर चलिए कि डेढ़ सौ बच्चियों को स्कूल से इन्होंने अगवा कर लिया था।
दो सौ बच्चियां, दो सौ बच्चियां दो हज़ार चौदह में जो है किडनैप कर ली गई थी बोको हरम के द्वारा और नाइजीरिया की सरकार इसको कंटेन नहीं कर पाई थी। तब जाके जो है एक इंटरनेशनल कम्युनिटी का यहाँ पे ध्यान गया। उसके बाद जो रेड क्रॉस नाम की संस्था है उन्होंने एक मध्यस्थता की सरकार और इस आतंकवादी समूह के बीच में, और करीब एक सौ तीन लड़कियों को तब से जो है रिहा किया जा चुका है। और उन्हीं बच्चियों के साथ, उन्हीं औरतों के साथ अब जो है ये mass abortion प्रोग्राम किया जा रहा है। अगर हम रिसेंट डेवलपमेंट की बात करें तो अब नाइजीरियन मिलिट्री बाकी कंट्रीज़ के साथ मिलके, जिसमें बेनिन है, कैमरून है, चाड है, नाइजर है, इनके साथ मिलकर जो है बोको हरम के खिलाफ एक कार्रवाई चला रही है और काफ़ी सारी जगह से जो है इनको धकेला जा चुका है। लेकिन अभी भी अगर नॉर्थ वेस्टर्न नाइजीरिया के कुछ प्रांतों की बात करें, कुछ गांवों की बात करें, कुछ पॉकेट्स की बात करें, तो इस, इन्होंने अपना होल्ड बनाकर रखा हुआ है और ये जनरली अभी भी महिला और बच्चियों की किडनैपिंग में शामिल हैं। इसके अलावा इनके द्वारा सुसाइड बॉम्बिंग अटैक्स जो है किए जाते हैं। फरवरी दो हज़ार अट्ठारह में करीब सौ बच्चे, हंड्रेड स्टूडेंट्स जो हैं बोको हरम के एक फैक्शन के द्वारा, जिसको इस्लामिक स्टेट वेस्ट अफ्रीका कहा जाता है, उसके द्वारा जो है किडनैप कर लिए गए थे और उनको करीब एक महीने बाद जो है रिलीज़ किया गया था। तो वहाँ पर एक सिविल वॉर जैसी सिचुएशन आप जो है कह सकते हैं। महिलाओं को क्या कुछ फेस करना पड़ रहा है। This is a army run abortion program. It's just like a sanitizing the society. Society को क्लीन करने के लिए प्रोग्राम चल रहा है। जिन लोगों का इंटेरोगेशन रूटर्स ने अपने इंटरव्यू में किया है, उनका ये कहना है कि यहाँ पर ये विचारधारा काम करती है कि the blood in their veins, उनकी रगों में आतंकवादियों का खून है, इसलिए सोसाइटी को सैनिटाइज करने की ज़रूरत है। और एक महिला, उसको दरअसल ब्रूटलाइज्ड किया गया है दोनों तरफ से। और यहाँ पर कुछ लोगों का ये भी मानना है कि ये महिला और बच्चे दोनों के लिए अच्छा है, क्योंकि उनको कभी भी सोसाइटी में एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, क्योंकि ये परसेप्शन है कि destroy insurgent fighters before they could be born. इससे पहले कि कोई इंसर्जेंट फाइटर, कोई आतंकवादी जन्म भी ले, उससे पहले उसको ख़त्म कर दो। यहाँ पर कुछ महिलाओं से पूछा गया कि क्या आप इससे खुश हैं? कुछ महिलाओं का कहना ये था कि यदि आज उनके जीवन में एक बच्चा होता तो शायद उनके पास जीने का एक मोटिव होता। कुछ महिलाओं का कहना है कि ये ठीक हुआ क्योंकि सोसाइटी उनको कभी भी एक्सेप्ट नहीं करती। अब मुद्दा यहाँ पे आता है कि इंटरनेशनल लेवल पर क्या इस तरह के प्रोग्राम को लेकर कोई कानून है? तो देखिए, रोम संधि जो है वॉर क्राइम को डिफाइन करती है, लेकिन रोम संधि के अंदर भी इस तरह के mass abortion प्रोग्राम का कोई जिक्र नहीं किया गया है। इसका मतलब ये समझ में आता है कि इंटरनेशनल लेवल पर वुमेन सेंट्रिक पॉलिसीज़ और लॉज बनाने का टाइम आ चुका है। लेकिन फिर भी रोम संधि कहती है यदि अमानवीय बर्ताव हुआ है तो उसको वॉर क्राइम के अंदर ट्रीट किया जा सकता है। तो शायद इस mass abortion प्रोग्राम को भी एक वॉर क्राइम माना जाए और जो लोग इसके लिए जिम्मेदार हैं उनको शायद रिस्पॉन्सिबल ठहरा कर कोई जवाबदेही उनकी सुनिश्चित की जाए। तो यहाँ पर ये महत्वपूर्ण हो जाता है कि जब भी युद्ध हुए हैं तो सबसे ज़्यादा सफ़र महिलाओं और बच्चों ने क्यों किया है, और ख़ासकर क्यों महिलाओं को इस्तेमाल किया जाता है दोनों तरफ के लोगों के द्वारा कि वो वैसी नस्लें पैदा करें जैसी उनकी विचारधारा है। सोचिएगा ज़रूर। मैं आपको बहुत जल्द मिलूंगी एक अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।